दोस्तों, यह antibacterial, antiviral, antifungal, anti inflammatory, anti microbial और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होने के कारण से दोस्तों यह इम्यूनिटी को बहुत मजबूत करता है और लीवर को मजबूत करता है और त्वचा के कटने, छिलने व चोट लगने तथा घाव को भरने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। दोस्तों, यह पौधा बहुत ही इम्पोर्टेंट पौधा होता है। नमस्कार दोस्तों, Green eco vatika में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, पिछले दिनों मैंने भृंगराज का बालों से संबंधित वीडियो डाला था। अगर आपने उसे नहीं देखा और आप बालों से संबंधित समस्या से परेशान हैं तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। दोस्तों, आज मैं आपको भृंगराज के और भी कुछ महत्वपूर्ण उपयोगों के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, चलते हैं आज के इस वीडियो की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं लीवर की। दोस्तों, भृंगराज का पौधा एक ऐसा पौधा होता है जो जिसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो लीवर को बहुत मजबूत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले लीवर के बारे में जानिए। दोस्तों, लीवर शरीर के अंदर एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होता है। दोस्तों, यह पित्तरस स्रावित करता है, यानी पित्तरस को निकालता है जिससे भोजन पचता है। दोस्तों, अगर लीवर ख़राब हो जाता है तो बहुत सारी समस्याएं सामने आने लगती हैं। जैसे दोस्तों, लीवर में जब सूजन आ जाती है तो उसको हेपेटाइटिस कहा जाता है। दोस्तों, हेपेटाइटिस एक वायरल इन्फेक्शन होता है जो कि लीवर के ख़राब हो जाने के कारण से हो जाता है। दोस्तों, अगर शरीर लीवर ख़राब हो जाता है तो शरीर में हानिकारक पदार्थ शरीर से बाहर नहीं निकल पाते, क्योंकि दोस्तों लीवर ही हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालता है और वो हानिकारक पदार्थ शरीर में जहर पैदा कर सकते हैं। दोस्तों, अगर लीवर ख़राब हो जाता है तो दोस्तों किडनी में भी इन्फेक्शन पैदा हो जाता है। दोस्तों, लीवर के ख़राब हो जाने के कारण से डाइजेशन सिस्टम पूरा ख़राब हो जाता है, खाना पचता नहीं है और दोस्तों आंतें सुचारू रूप से काम नहीं कर पाती, जिससे अपच, कब्ज की समस्या भी बढ़ जाती है। दोस्तों, लीवर के ख़राब हो जाने से त्वचा में सूजन भी आ जाती है, कफ, पित्त, वात की समस्याएं पैदा हो जाती हैं, घाव भी जल्द नहीं भर पाते हैं और दोस्तों शरीर के अंदर प्रतिरोधक क्षमता भी कमज़ोर हो जाती है, शरीर पूरा कमज़ोर हो जाता है। तो दोस्तों, लीवर को मजबूत रखना बहुत ज़रूरी है और दोस्तों लीवर के लिए एक रामबाण औषधि का काम भी करता है ये पौधा। इसलिए दोस्तों इस पौधे को इग्नोर मत कीजिए और दोस्तों अगर आपको कहीं मिले तो इस पौधे को ले आइए और सुखा के इसका पाउडर बना लीजिए। दोस्तों, वो आपके बहुत काम आएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि ये जितनी भी समस्याएं हैं उस सभी समस्याएं से छुटकारा मिल जाए तो दोस्तों आप भृंगराज का प्रयोग ज़रूर करें। दोस्तों, इसमें antibacterial, antiviral, antifungal, anti inflammatory, anti microbial और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होने के कारण से शरीर में इम्यूनिटी देता है, लीवर को मजबूत बनाता है और त्वचा को कटने, छिलने और चोट लगने व घाव को भरने में असरदार होता है।
दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये इसके बीज होते हैं, ये इसके इस प्रकार के बीज होते हैं। आप दोस्तों इसके इसके बीजों को लेकर भी अगर आपको मिल जाए तो इस प्रकार आप इसके बीज भी ले सकते हैं। और दोस्तों अपने ग्राउंड में जहाँ कहीं पेड़ लगे हो या तो कोई पार्क हो, कहीं ऐसी जगह में तो गमलों में आप इसको डाल देंगे तो ये दोस्तों वहाँ भी उग जाएंगे और दोस्तों आपको हमेशा लाभ देते रहेंगे। दोस्तों ये इसका देखिए सफ़ेद सफ़ेद सा फूल होता है इस प्रकार का, ये देखिए दोस्तों। दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसका प्रयोग किस प्रकार करना है। दोस्तों जिन व्यक्तियों को लीवर से संबंधित समस्याएं हैं और जिन व्यक्तियों को हेपेटाइटिस सी या पीलिया की समस्या है दोस्तों, उनको क्या करना है दोस्तों, भृंगराज के पाउडर को एक से दो ग्राम लेकर दोस्तों इसका पाउडर मार्केट में भी उपलब्ध हो जाता है। तो दोस्तों एक से दो ग्राम भृंगराज के पाउडर को लेकर पानी के साथ इसका सेवन करना चाहिए। दोस्तों अगर एक से दो माह तक आपने इसका सेवन किया तो दोस्तों रिजल्ट आपको उसका आपके सामने देखने को मिल जाएगा। हमेशा दोस्तों पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों भृंग राजासव सिरप भी आता है। दोस्तों इसका पंद्रह से बीस एम एल लेकर और उतना ही पानी लेकर दोस्तों पानी के साथ इसके सिरप का इस्तेमाल करने से दोस्तों लीवर में लाभ मिलता है। इसके लिए याद रखिए दोस्तों, खाने के बाद दोपहर और रात को इसका सेवन करना है। इसके बाद दोस्तों जिन व्यक्तियों की प्रतिरोधक क्षमता मजबूत नहीं है यानी कमजोरी है तो उनके लिए भी भृंगराज बहुत अच्छी जड़ी बूटी मानी जाती है। यह शरीर में रक्त में डब्ल्यू बी सी के उत्पादन को बढ़ाती है, जिससे शरीर में कोई संक्रमण नहीं पैदा हो पाता है। दोस्तों आयुर्वेद में कहा भी गया है, जो व्यक्ति भृंगराज का सेवन तीन से चार माह तक लगातार कर रहा है तो शरीर की प्रतिरोधक क्षमता उसकी एकदम मजबूत हो जाती है और वो साल भर कभी बीमार नहीं पड़ता। दोस्तों इसका सेवन किस प्रकार करना है, अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो दोस्तों आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों किस प्रकार इसका इस्तेमाल करना है, देखिए दो से तीन ग्राम भृंगराज पाउडर लेकर उसको शहद में मिला लीजिए और दोस्तों दिन में दो बार सेवन करें। हमेशा याद रखिए हल्का खाना खाने के बाद इसका सेवन करें। तो दोस्तों आपको हमेशा शरीर में कमजोरी महसूस नहीं होगी और दोस्तों शरीर स्वस्थ रहेगा, शरीर में प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी। इस प्रकार दोस्तों ये रहे इसके फ़ायदे। दोस्तों अगर किसी को घाव हो जाता है ए, या तो कोई चोट लग जाती है तो दोस्तों उसमें भी इसकी पत्तियों का डायरेक्ट पेस्ट लगाने से उसकी घाव संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं। दोस्तों घाव के लिए बहुत ही अच्छी औषधि मानी जाती है भृंगराज। किसी भी तरह का घाव हो, अगर आपके घाव में सड़न भी पैदा हो गई हो तो भी इसकी पत्तियों का पेस्ट आप लगा लेंगे तो उसमें तुरंत राहत मिलने लगेगी और इन्फेक्शन रुक जाता है। तो दोस्तों आप इस पौधे के महत्व को समझते हुए दोस्तों इस पौधे का उपयोग करें और दोस्तों हो सके तो अपने घर में भी इस पौधे को स्थान दीजिए।
दोस्तों, अगर इस प्रकार की जड़ी बूटियाँ हमारे घर में रहेंगी तो हमारे घर के लोगों को हमेशा स्वस्थ बनाए रखेंगी। दोस्तों, इसी के साथ चलते हैं और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video and happy gardening.